इस वीडियो वी स्टार्ट एक्सराइस 5.2 अफ क्लास 10 5.1 हम लोग पहले दो पार्ट में कल चुके हैं 5.2 में जो हमें फाइंड करना है वह हमें फाइंड करना है हम लोग एपी पढ़ रहते हैं तो एंथ टर्म आफ कि पूरी एपी कि अगर आपको कोई भी टर्म निकालनी हो डायरेक्टली हमने एपी डिसकर्स की ती डाट इस अर्थ मैडिक प्रोग्रेशन चैप्कर फाइफ तो उसमें लोग देख रहे थे कि हमारा डिफ्रेंस होता है के बीच का वह सेम होना चाहिए अप्टू दा होल एपी है ना बट अब अगर हमें चलो डिफ्रेंस पता पड़े गया है ना अब हमको एपी निकालनी है कि एक सिरीज की आपको फिफ्टी थी टर्म या फिफ्टी वन थी टर्म निकालनी तो हम लोग बोलता है एंथ टर्म है तो फॉर्मला कुछ ऐसे होता है एंट इक्वल्स टू ए प्लस एंट माइनस वन इंटू दी यह वाला पूरा फॉर्मला हम लोग यूज करेंगे 5.2 के अंदर इसको हम लोग लास्ट टम बोलता है यह हमारी फॉर्स टर्म है और दी मतलब डिफ्रेंस हमा रहा है तो हम लोग फैमिलियर एस वाले वोइट से तो चिक है अगर उसने बोला कि आपको एक एपी की मान लीजिए कि हमको निकाल लिए सेविंथ टर्म तो मैंने कि हमें क्या फाइंड करना है हमें फाइंड करना है वी नीड टू फाइंड अ सब्सक्राइब करना है यहां पर एस सेवन मतलब सब्सक्राइब करते हैं हमारे क्वेशन उसमें आपको कुछ एक वह है ठीक है तो वह स्किप कर दो हम स्टार्ट करेंगे सेकिंड से मुल्टिबल चॉर्स कौशन है कि 30 टर्म ऑफ एन एप अब इसके अंदर हम लोग की बता अप्लाइब करेंगे क्वेशन क्या है टैन सेवन फॉर और इसकी हमको थर्टी टर्म बतानी है थीक है सबस्वेहरा देखों की यह फास्वी स्टाम होती तो एक है और यह दी होता होता है वह तो साकूंट टम माइनस फर्स्ट टम डैट्स सेवन मानस टैन विच इस माइनस थ्री ठर्टी टम निकाले यानिकि जो एड़ वह गत्ता है 30 है ठीक आप पुट करो 10 प्लस एन माइनस 1 एन मतलब किता है 30 30 माइनस 1 यानि कि 29 और डी किता है माइनस 3 ठीक है अब इसको पहले सॉल्फ करेंगे मल्टिप्लाय वाले को तो यह हो जाएगा 29 इंटू 3 होता है 77 बट वह होगा माइनस का क्योंकि यह चीज माइनस किया प्लस मा माइनस तो हमारा अंसर आजएगा माइनस 77 तो जो हमारे जो एपी की 30 टर्म होगी वह कितनी होगी माइनस 77 क्लियर है ठीक है अब कॉश्चन देखो इसका थर्ड वाला थर्ड वाल जो कॉश्चन वह बॉक्स वाले फॉर्म के अंदर है है ना तो यह इंपोर्टेंट है यह सालवरियमंगे पना कि है एक अनि पाता carrying जो Prach में स्था तो तो यह होगी और म्यार था फोनटेश्या टो देखो यह हमारा एवन है यह हमारा अवर्ण ही त संथकेंड चमों है एर्ट सालवा मिशúथन इस भी टीरस इतता स्थर्स्ट थे तो अब अगर आगर हम देखें आगर वह सकते हों और मतलब क्योंकि कुई भी सुझ टू टुटली सिख्श मायन सेक्ष चेक्ष्ट ग्यूंक एक्सष्ट मायनस सेंडिफ्रेंस गडर्ञें तो कैसे वह आ है कि यह आपके प्लस हो जाएगा तो और यह आपके प्लस को जाएगा तो 2 एकष्ट गवल कॉर्टीन एक्स माइनस ट्ऊ है ना तो हमारा ही कितना आ रहा है 14 अपॉन 2 7 हमारी टर्म कितनी आ रही है मैंने यह पर 28 लिखा तो सॉरी 14 लिखाता ही 28 है चिक है तो यह कटके कितना और है 14 actually answer 14 है इसका चिक है कि जो सेकेंड टर्म होईगी वो कितनी आ रही है हमारी 14 जो हमारा एटू आ रहा है वो कितना रहा है फाइनल हमारा 14 ठीक है कि एट थ्री ट्वंटे सिक्स हाँ अब देखो सैकिंड कोशन देखो इसका यह बॉक्स है फिर थर्टीन है फिर बॉक्स है और फिर थ्री है तो टोटल हमारे पास आप हम लोग यहां पर नहीं कर सकते हैं जो ने यहां पर किया था था कि अब इस के सब्सक्राइब मिसेंगे सेकंड गिवन है यानि कि एटू ठीक है हमको एटू गिवन है और यहां से हमको एफोर गिवन है अच्छा अगर हम लोग इस फॉर्मले से देखें जो हमने उपर लिखाता यह वाला तो एटू अगर मैं टू रखूं तो एटू के लिए मेरी बनें थी एप्लस सिक् इसरी यहां पर टर्म साइगे मतलब इसकी जगह पर लिखेंगे लिए इक वाल स्टू में यह यह वी पास 13 अब यह लगाएंगे माइनस च्छिक है तो यह जाएगा माइनस का टू डी और यह जाएगा माइनस का टैन यह चैनसल तो डीगी वैल्यू कित्ती आ गई फाइफ अब डीगी वैल्यव प्लस का फाइफ आई ए चिक है तो अगर हम लोग जैसे यहां तो तर्म होगी उसमें प्लस फाइफ करेके सेकेंड तर्म अब देखो मैंने यह पर प्लस का फाइफ लिखा तो भाई यही तो चीन है ना अब यह कैसे आगी त्रीट है नहीं हूँ कि हम हमारा किसका है माइनस का क्यूंकि 13-3 प्लस का 10 आएगा मैंने माइनस लिख दिया था तो यह माइनस का 5 हो गया तो कैसे हुआ यह कि यह हमारी होगे 18 18-5 13 13-5 8 और फिर 8-5 3 अब सही है अब ऐसी जो उसके और और वह तो आप लोगो आपन देखते हैं सा कौशन लास्ट वाला वह देख लो बीचे के नीचे के जो सेकेंड थर्ड है वह आप थर्ड फोल्त है वह आप लोगो कर लेना नहीं आएगा तो आपन क्लास में दिसकस कर लेंगे सिर्दी यह कोशन हैं वैसे तो बड़ हमारे पास वन टू थ्री फॉर फाइफ सिक्स टर्म्स है उसमारे पास सेकेंड और सिक्स हमको गिवन है यानि कि हमको गिवन है अगर मैं एटू के साब से बनाओ एक्वेशन तो कह बन जाएगी ए प्लस डी और अगर मैं आप साफ से फिर minus फिर minus तो यह plus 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 60 यह cancel और plus minus minus 4 D तो D की value कित्या आगे है मिरे पस 12 ठीक है यहाँ पर D की value हमारे पास आगी 12 हैं मारे जो वैली 15 होते हैं या यानि कि अगर यह बादो जो बैली वाजय करेक जब आई जब आपको यहां से यहां जाना ओना तो फिल्ट करा करो और झाओ करे शोपी जना यहां लगता है यहां लगता है और हापको सिंपल जाना तो पिर आपको जोबी अए अगर करते भूचाने ओर ब्लेस करते बजाएंगे लेकिन गयों ऑनka यहां से करेंगे तो हमारी जो वैलिए कैसे हैं ज्बंइके कैसे बनेते रिभू एक के बने गी और को सॉरृ मैमानेस 15 कर थे निकिए यह उ이드 फिर बनेगी माइनस 7 और फिर बनेगी माइनस 22 अब जारी वैल्यू नेगेटिव है ठीक है है ना तो यह हो गया अब आप देखो आपका question 4 कि which term of AP is 78 यह बोल रहा है इस AP की कौन सी term 78 होगी which term of AP is 78 तो which term यहने कि हमसे end पूछ रही है तो AP दे रखी हमको 3, 8, 13 is 78 यहने कि आपको last term दे रहा है कि 78 तक की term बताओ कितनी होगी अगर last time हमको given उसका मतलब यह क्या है पूरा whole soul आपको AN दे रखा है यह आपका A है और D कैसे आएगा 8-3 करके that is 5 और आपको N निकालना है यह आपके तो formula 78 यहने कि AN A plus N minus 1 and D is 5 ठीक है यह बनगी equation है ना अब क्यों होगा फुपसे पहले solve कैसे करेंगे इसको जो plus का उसको माल लेकर जाएंगे माइनस में है ना आप यह मत करना कि पहले आप इसको से multiply कर दो नहीं मतलब बढ़ा हो जाएगा question इसको पहले यहना लेकर जाओ तो 78 माइनस 3 इक्वल्स 2 एन माइनस 1 और यह हो गया 5 तो 78 माइनस 3 कितना हो गया 75 और डिवाइड में 5 तो 5 वन से 5 25 तो 15 इक्वल्स 2 एन माइनस 1 और रहा प्लस तो-कितना जाएगा हमारे पास 16 पहले 15 का 15 तो यहीं तो यह डाएगा माइनस का 1 वाज़ा कि किसको जाएगा प्लस का तो 15 और 16 यानि कि जोसके 16 टॉम होगी ना पी कि हमारी क्या होगी 78 तो और वाले कॉशन दो कहले हो आप जब आप इस वाला कॉशन देखो जो सफ वाला कोशन न वाला कि अब यह बोल रहा है क्या इसकी कोई टर्म माइनस 150 हो सकती है क्या यानि कि से मैं बट में क्यों कर रही हूं कि इसका नो है मुझे आपको बतारा है कि अन्सर नो कैसे आएगा गज़ेंगे माइनस का फिफ्टी एलेवन प्लस एन तो है नहीं और डिफ्रेंस है एट माइनस 11 मतलब माइनस थ्री यह चल रहा है अब इसको यह लेकर जो तो यह हो गया माइनस 150 और माइनस 11 इक्वल्स टुए एन माइनस वन और तो मैनस वन फिफ्टी एलेवन तो यह आ रहा है 161 माइनस का और डिवाइड में माइनस 3 और यह आ रहा है पहली बात तो पुरा से 2 सोल्ब नहीं होता हम लेसे संटन होगा ये सब नहीं कोड़ी छोडों सब्सक्राइब कर सकते हैं or टीज़ अच्ञिंगे मीन अवायगा की इspeaks here not a term of AP यह AP की कोई सी भी टर्म नहीं है अब सेवंथ कॉशन देखा हूँ सेवंथ कॉशन भोल रहा है कि फाइंड थर्टी फर्स टम आफ एपी हूज 11 टम इस थर्टी एट एंड शिक्स्टीन तम इस सेवंथी तो हम लोग कैसे लिखेंगे इसको कि 11 इस थर्टी एट एंड एंड शिक्स्टीन तिस सेवंथी त्री यह हमको गिवन है एंड वी नीड टू फाइंड थर्टी फर्स टम चीक है इसके साबसे पनाव एक्विशन पहले यह एक बार एंड इसका 11 और एक बार एंड इ और सेवंटी इक्वल्स टू कि ए प्लस 15 डी अब यह आ गए अए इसका मतला आप तो वह सेमी मेंशन इसें तो प्लस मानस मांस को यहां प्रस मांस मांस यह कितना रहें अपा पार इसका फाइव दी इनस कि कि एक इसको एक लिखेंगे आग गहां मानस फाइव डिक्वल्स गई इसका मतलब अभी तर्म नहीं है हमारी ठीक है हमको 31 निकालनी है इसकी अभी 7 आ गया तो हम लोग पहले ए निकालेंगे अब एक से अगालेंगे इस 7 को यहां पुट करेंगे नोनों से किसी भी एक एक इक्वेशन में तो 38 इक्वलस टू ए प्लस 70 तो 70 होजाएगा यह अभी 70 कि किसको हो जाएगा माइनस का तो जाएगा 38-70 ठीक है और 38-70 यानिकि एक कि वैली कितने जाएगे माइनस 32 है न अब माइनस 32 आग मैं 29 लिख रहे थी और दी इस 7 तो माइनस 32 प्लस 210 है न तो हमारा अंसर आजाएगा 178 प्लस के तो उसकी 31 भी टर्म होगी वो क्या हो जाएगी 178 अब कॉशन 8 देखो एक AP यह वो 50 टर्म कंसिस्ट कर दिये यानिकि टोटल टर्म कितनी है 50 इन विच थर्ड टर्म इस 12 यानि लास्ट तर्म मतलब आप यह में सुचना कि टर्म कितनी है तो टोटल तो लास्ट वन जिरो से उसकी तो फाइन उसको करनी 29 टर्म ऐसे यह लिखना होता है हमको आप अब इसके असाब से एक्विशन अगरा हम फ्रेम करें तो सिंपल ए प्लस 2D और ए प्लस 40 90 यह मैनस यह मै मैनस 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 यह जागा 47D यह आरा 94 ठीक है यह कटके कितना हो रहा है पूरा पूरा टू टाइमस तो डी की वैल्यू किते आ रही है टू ठीक है अब डी की वैल्यू अब लोग एक ही निकाल लेंगे यहां पूट करके अब यहां आके माइनस अब ए आ गया और डी आ गया तो 29N है अराम से वैल्यू आ जाएगी ठीक है तो यह उसके एट तक क्वेश्चन इसके पार्ट 2 में हम करेंगे यहीं से स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नमबर 9 से ठीक है और इसको होमवर्क आपको साइंड कर देजा